बारतिय फॉच से डरे पाक आर्मी चीफ बाजवा ने P.O.K में शुरू की सैन तयारी और लगदाक में फिटने के बाद क्या है चीन का अगला प्लान चीन पाकिस्तान की चालबाजी से जोड़ी हुई सभी बड़े खबरे हम आपको दिखाते हैं टॉप नाइन चीन पाक साज़श में चीन की शैपर पाक आमी चीफ बाजवा ने P.O.K में F-16 फाइटर जेट, VT-4 टैंक, होविजर तोप और करीब 80,000 जवान तैनात कर दिये हैं इसके अलावा गौरी और शाहीन मिसाईलों को भी सीमा पर डेपलॉय कर दिया गया है, भारत भी हर हरकत पर नजर बनाये हुए है P.O.K अक्टिविस्ट अमजद अयूब मिर्जा ने TV9 भारत वर्ष्रे कहा कि P.O.K के पाकस्तान का नहीं बलकि भारत का हिंस्ता है और यहां के लोग चीन पाकस्तान के खलाव भारत के साथ हैं, उन्होंने कहा कि इमरान खुद विवाद पैदा कर दूसरों पर दोश मण रहे है भारत के खलाव चीन की एक और साज़िश का खुलासा हुआ है, गिलगिट बालिटस्तान को पाकस्तान का राज्य बनाने के पीछे चीन का हाथ सामने आ रहा है चीन भारत में जमु कश्मीर और लद्दाकों के निशासित परतेश बनाने के जवाब में ऐसा कर रहा है जमु कश्मीर में चीन पाकिस्तान आतंकी कर जोड का सबूत सामने आया है आईएसाई चीनी ड्रोन और हेलिकॉप्टर से जमु कश्मीर में हत्यार सप्लाई कर रहा है चाइनीज राइफल T-97 NSR बरामत किया गया है बारतीय सीमा पर पाकिस्तान के घुस्पैट कि साजिश को नाकाम कर दिया गया है सामबा सेक्टर में सीमा के पास करीब चार संदिक दिखे जो B.S.F. जवानों की फारिंग के बाद फरार हो गए इस दोरान पाकिस्तान की ओर से B.S.F. पर फारिंग भी की गई बारतीय सेना की जवाबी का रिवाई में बटल सेक्टर में एक पाक सैनिक मार आ गया पाकिस्तान ने पुंच में सीजफायर का उलंगन किया था पिछले एक हफते में तीन पाकिस्तानी जवान मारे जा चुके हैं सरकार कल चौथा सरजिकल स्ट्राइक दिवस मनाएगी 28 सितंबर 2016 को भारतीय सेना ने P.O.K. में आतंके शिवरो पर सरजिकल स्ट्राइक की थी सेना ने इस स्ट्राइक से पाकिस्तान की सेना को उरी हमले का जवाब दिया था पाकिस्तान की भारत में देहशत फैलाने की साजिशों को सुरक्षा एजन्सियों ने एक बार फिर नाकाम कर दिया पश्शिब मंगाल के मुर्शिदाबाद से N.I.A. ने S.T.F. के साथ मिलकर अलकाइदा के समीम अंसारी नाम के संदिक को गरफतार किया है क्या आप पर भी बर्पा है जाल साजी का कहर सपने तूटे आपके न घर के न घाट के देखिए लूट घर हर रात साड़े नौ बजे फिकर आपकी